हलो दोस्तों स्वागत है आपका get it clear चैनल में जैसे कि आपको पता है कि हमने computer के पार 24 में आपके motherboard के components को पढ़के खतम कर दिया है फ्रेंच मैंने उन components को आपको with the help of diagram पढ़ाया है कोई भी कोशिन अगर आपका motherboard से आता है तो आप उसको easily attempt कर पाओगे ठीक है तो फ्रेंच हम चलते हैं अपने next component की तरफ और यह next component है आपका CPU CPU क्या होता है आपका यह एक central processing unit होता है ठीक है आपको पता है कि CPU के हम कुछ following features यह पढ़ लेते हैं क्या बोलते हैं आपको CPU को आपका brain of computer भी कहा जाता है यह क्या करता है आपके यह सारे तरह की data की processing करता है जो भी आपका data हम computer के लिए देते हैं ठीक है यह क्या करता है, इस हम प्रोग्राम के तो尼Хी प्रोग्रम होते हैं, वो nhi प्या पता है okay यह क्या करता है आप का पता है किम्टूटर आपके बहुत सारे라고 बरीशन को वह पर फॉर्पॉर्म करता है जितने भी आपने पार्ट इसके साथ लगाए होते हैं, कही ने कही ने कोई ने कोई अपरेशन परफॉर्म हो रहा होता है, तो इसको कौन परफॉर्म करता है आपका, यही आपका परफॉर्म करवाता है और चुन्ट्रोल भी करवाता है, ठीक है, तो हम देख लेते हैं कि यह कैसे करता है इस काम को यहां पर मैंने आपको दोस्तों इमेज भी लगा दी है कि कहीं के विगनर्स होते हैं जिनको कंप्यूटर के बारे में बिल्कुल नहीं पता होता है तो वह ध्यान में रखे कि CPU जो है वो इस चीज को कहा जाता है जो मैंने हां पर इमेज में लगा के स्टोरेज उनिट और थर्ड है अर्थिमाटिक लॉजिक यूनिट है कंप्यूटर आर्केटेक्ट्चर को हम थोड़ा यहां पढ़ लेंगे देखो यहां पर इन्पूट यूनिट दोस्तों अगर आपके कंप्यूटर को इन्पूट नहीं मिली है तो कोई भी चीज की प्र इन्पूट ही टीज आप ठीजान रखना और अब बात करते हैं में इन्पूटर चाहिता पर तो किसी थ्रूपी इसको इन्पूट दिलवा सकते हो उनिट बात करता हैं में यहां पर कट्रोल Uno enough Okay तो ग देख सकते हो आप त्यूंस का कोई चीज lles चाहिए क्लिए जारी दीन मांद रख्राइय चाहिए टैते लेहे एवाबिकInG और वी जारी यहां पर आपकी प्रेसिंग होती है उठेक दिखके आपको देखे जाती है चाहिए आपके आपका बेस में प्रिंटिंग की ओनम है तो फिर आपको छेहां तो चलते हम next की इसकी तरफ देखो friends आपको पता है कि जो आपका चलो control unit के बारे में जो आपको friends जो control unit होता है वो आपके जितने भी computer के instruction होते हैं उनको direct करता है बिल्कुल exact computer parts के लिए जैसे कि आपको पता है कि आपके जो calculation वाली instruction होगी वो ALU के पास जाएगी ठीक है storage वाली होगी तो वो memory के पास जाएगी और अगर आपका output दिखानी है तो वो monitor या आपका printer के पास जाएगी तो इन सब चीजों की जो होती है वो देख रहे हैं आपका control unit ही करता है तो आपका जो control unit होता है वो simple अगर आपने 2 plus 2 भी computer से करवाना है तो उसके लिए भी बहुत number of cycles होते हैं वो उसको perform करने पड़ते हैं ठीक है तो यहाँ पर क्या बोल रहा है यह कि जो control unit होता है वो आपके सारे के सारे जो आपके computer के parts लगते है उनके operation को control करता है बट यह क्या नहीं करता है यह कोई भी actual data की processing नहीं करता है ठीक है इस बात का आप ध्यान रखेगा ठीक है अब हम function के बारे में पढ़ेंगे इसके की कौन-कौन से function है ठीक है तो यह जो होता है यह आपका responsible होता है आपके data को control करने के लिए transfer करने के लिए और जो आपके instruction होते हैं उस among the unit of components उनके बारे में ध्यान रखने के लिए आपका control unit की responsibility होती है ठीक है तो इस चीज का ध्यान रखें यह क्या करता है आपके computer के अंदर जितने भी चीज़ें हो रही है उसको manage करवाने और coordinate करवाने की कोशिश करता है ठीक है तो यह क्या करता है अपनी instruction मैंने बोला अब control unit ऐसा करता है पर वो करके कैसे रहा है उसको यह सब पता कैसे चल रहा है क्योंकि उसके लिए instruction जो है वह कहां से ले रहा है söyle कई न कहीं थिसको ऐसा इन्स्रक्शन लिखी ऊकिते है वह और उसी इसे अपने आप्रेशन को ड रेक्ट करने की कोशिश करता है, यह क्या करने है, यह अपनिकेट कर वाता है, इन्पूट आपूम्ट डिवाइस के साथ क्यौं क्यूंग कि इसको डेटा को ट रांस्फर करना एक तरफ से डेटा रहा करता, इसका थोड़ा सा वरकिंग साइकल जान लेते हैं, सबसे पहले आप यह नीचे दिखेंगे, डाइग्राम में, यहां पर आपका ALU है, यह आपका Control Unit है, यह आपका Main Memory है, ठीक है, आप Memory Unit भी इसको बोल सकते हैं, पर यहां पर Main आलिका है तो मैंने इसको यह पोल दिया। सबसे पहले तो यह क्या रज़ेगा अगर इसको कोई भी काम। रजह करेंगा ए है तो उन इंस्ट्रक्शन को परफॉर्म कराने की कोशिश करेगा, तो यहां पर देख लीजिए, अर्थिमेटिक लॉजिक उनिट के पास चला गया है, जिसे कि इसने कोई भी एडिशन, मुल्टिप्लिकेशन, सब्स्रेक्शन करवानी है, तो वो यहां पर करवा देगा, तिक ह क्या करेगा, कि आपके इंस्ट्रक्शन को जो होगा, वो उनको डिकोड करेगा आपके, किसमें, कम्प्यूटर कमांड में, ठीक है, अब Step 2 आपका, कम्प्यूट हो गया, डिकोड होगी, अब इसकाम है उसको एक्जिक्यूट करवाने का, ठीक है, अगर आपके डिकोड नह नहीं होगी इंस्ट्रक्शन तो वह execution के लिए नहीं जाएगी ठीक है तो क्या करेगा यह process करेगा कमांड को टिक है execution कमांड का मतलब होता है कमांड को процесс करना तू प्रोसेस यहां पर उसने command को कर दिया है और उसके पास step 4 में क्या आता है आपका ये जो भी result होगा उसको write करने की कोशिश करेगा कहाँ पर main memory की अंदर या store करने की store कर देगा यहाँ ठीक है तो friends यहाँ पर total आज हमने control unit के बारे में जाना की क्या होता है हमने उसका थोड़ा सा working cycle देखा उसके हमारा next part जो होगा उसमें हम उसको थोड़ा और जानने की कोशिश करेंगे जो आपका block diagram होगा control unit का उसके बारे में पढ़ेंगे क्यूंकि इसमें flags, register, program, counter, etc. बहुत सारी होते हैं जिसके बारे में पीपर में पुछा जाता है तो friends अगर आपको video helpful लगा हो तो get it clear channel को subscribe कीज friends and have a very very good day friends